नशा करने से व्यक्ति का व्यवहार और हरकतें बदल जाती है। आपकी थोड़ी सी सजगता इस समस्या को तुरंत पकड़ने में काम आएगी और साथ ही इसे ठीक करने में भी। पर आपको पता है बच्चों के नशा करने का कारण क्या होता है? आज के इस वीडियो में मैं आपको इसके कारण बताऊंगी और साथ ही इसे छुटकारा पाने के लिए कुछ उपाय भी बताऊंगी कि नशा करने वाले व्यक्ति को क्या करना चाहिए अपने नशा से छुटकारा पाने के लिए। इसके अलावा उसके परिवार वालों को क्या करना चाहिए जिससे कि उसका नशा छूट जाए और इसके अलावा क्या खाना चाहिए जिससे कि नशा को छुड़वाने में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। तो वीडियो का पूरा ज़रूर देखें और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसके कारण को जान लेते हैं कि आखिर बच्चे नशा करते क्यों हैं। तो इसके कई सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि मानसिक रूप से स्वस्थ ना होना, तनाव में रहना, दूसरों के साथ जुड़ने में मुश्किल होना, जैसे दोस्त बनाने में मुश्किल होना, या फिर कार्यस्थल व स्कूल का ख़राब प्रदर्शन। अगर वो ख़राब प्रदर्शन दे रहे हैं तो वो थोड़ा सा टेंशन में आ जाते हैं, जिससे कि वो ये सब गंदी आदतों का शिकार हो जाते हैं। इसके अलावा तनाव को दूर करने में मुश्किल होना, मित्रों का समूह जो ऐसी चीज़ों का उपयोग करता है उससे भी बच्चे बहुत ज़्यादा जल्दी बिगड़ जाते हैं। वो अपने दोस्त का देखा देखी बहुत सारी ऐसी हरकतें कर देते हैं जो उन्हें बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। इसके अलावा माता पिता या परिवार में के किसी भी सदस्य की लापरवाही, बच्चों के साथ बचपन में ही किया गया कोई शोषण, नशे की चीज़ों का उपयोग का जो पारिवारिक इतिहास होता है, मीन्स अगर उसके कोई फैमिली मेम्बर्स या कोई पेरेंट्स वगैरह अगर लेते हैं, नशे की आदत है उन्हें, तो इससे भी बच्चों के नशे की आदत होना स्वाभाविक हो जाता है। इसके अलावा किशोर अवस्था, क्योंकि किशोर अवस्था में ही ज़्यादा चांसेस होते हैं बच्चों के ये सब गलत संगत में पड़ने का। इसके अलावा आत्मसम्मान की कमी, अगर उनमें आत्मसम्मान की कमी है, कॉन्फिडेंस नहीं है, तो इससे भी वो DRUGS लेने लग जाते हैं। इसके अलावा माता पिता के ज़रूरत से ज़्यादा दखल देने की वजह से भी ये होता है। इसके अलावा किसी करीबी की मृत्यु हो जाने के कारण, इसके साथ ही परिवार वालों का अपर्याप्त ध्यान देना, मीन्स अगर परिवार वाले उन पर ठीक तरह से ध्यान नहीं दे रहे हैं, उन्हें अपनी मनमानी करने के लिए छोड़ दे रहे हैं, या जो जैसा कर रहे हैं वैसा करने दे रहे हैं, कुछ नहीं बोल रहे, तो उसके कारण भी हो सकता है। इसके अलावा नशीली चीज़ों का आसानी से मिल जाना, अगर कोई चीज़ आपको ईज़िली मिल जाता है तो आप वो चीज़ ज़रूर लेंगे। तो ऐसे में क्या होता है, वो चीज़ उसे आसानी से मिल जाती है और वो उनको आदत हो जाती है धीरे धीरे करके। अगर वो चीज़ अगर आसानी से नहीं भी मिलती है तो भी वो उन्हें लेने की कोशिश करते रहते हैं। तो ये थे कुछ प्रमुख कारण। इसके अलावा भी और कई सारे कारण भी हो सकते हैं, पर ये जो है आमतौर पे यही प्रमुख कारण होता है। तब इसके अलावा बात करते हैं कि इसका बचाव कैसे किया जाए, इससे छुटकारा कैसे पाया जाए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ड्रग्स लेने वाले व्यक्ति क्या करे इससे छुटकारा पाने के लिए। तो सबसे पहले उन्हें छोड़ने का लक्ष्य तैयार करना। नशे की लत को छोड़ने के लिए लक्ष्य बनाने की ज़रूरत है। आप ये एक ही बार में नहीं कर पाएंगे, लेकिन लक्ष्य बनाने से आपको अपने अगले कदम को तय करने में मदद मिलेगी। इसके अलावा लत के हानिकारक दुष्प्रभाव की एक सूची बना लें। अगर मान लीजिए आप एक सूची बना लेते हैं कि आप जो भी DRUGS लेते हैं, कोई भी मतलब हानिकारक पदार्थ लेते हैं, कोई चीज़ का आपको लत है, तो उसका क्या क्या दुष्परिणाम होता है, दुष्प्रभाव होता है आपके आपके परिवार वालों पे, हर चीज़ पे। अब उसका एक लिस्ट तैयार कर लें, ताकि जब आप वो लिस्ट को तैयार करने को जब पढ़े तो आप सोचें कि ये सबसे बहुत सारे हानिकारक प्रभाव पड़ते हैं आप पे, आपके परिवार वालों पे, जिससे कि आपको थोड़ी सी मोटिवेशन मिले, आपको थोड़ा सा आपके मन में आए कि नहीं, हमको अपनी आदत को सुधारना है, हमको इस लत को सुधारना है, हमको एक गलत संगत से बाहर आना है, जिससे आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। इसके अलावा आप ये सोचें कि आपको शारीरिक रूप से कैसा महसूस हो रहा है, क्योंकि नशा करने वाले व्यक्ति शारीरिक रूप से क्या होते हैं, कमज़ोर होते हैं। इसके साथ ही उनकी बॉडी पर भी बहुत बुरा इफेक्ट पड़ता है, जैसे सिर दर्द, फिर सोने में तकलीफ, चिड़चिड़ापन, फिर मुंह से छाला निक मीन्स मुंह से छाले, मुंह में छाले पड़ जाता है, नाक के पास लालिमा हो जाती है, मुंह के पास, तो बहुत सारे शारीरिक प्रभाव पड़ते हैं नशा लेने से। तो ये सब चीज़ों के बारे में अगर वो खुद पे महसूस करने लग गए कि उनकी कितनी सारी शारीरिक समस्या होती है इस चीज़ का सेवन करने से, तो कहीं ना कहीं उन्हें थोड़ी सी मतलब इच्छा होगी कि वो इस आदतों से निकल जाए। और यही चीज़ अगर वो डेली पढ़ेंगे अपने लिखा लिखा हुआ को, अगर वो लिस्ट तैयार करेंगे, वो सारी बातें लिखते जाएंगे डायरी में, तो कहीं ना कहीं वो बार बार पढ़ेंगे तो उनके मन में भी ये आएगा कि नहीं, हमें इस आदत को सुधारना है, तो वो इस आदत को सुधारने के लिए कोशिश ज़रूर करेंगे। इसके अलावा मूल्यांकन करें कि आप क्या अपनी जिम्मेदारियों को नज़रअंदाज कर रहे हैं। तो आपको ये जानना है जानना है कि आप अपनी क्या क्या जिम्मेदारी, आपकी क्या क्या जिम्मेदारी है, आप अपनी जिम्मेदारियों से कितना भाग रहे हैं, आप अपनी जिम्मेदारियों को कितना पूरा करें, क्योंकि नशा करने वाले व्यक्ति को अपनी जिम्मेदारियों का एहसास बिल्कुल भी नहीं होता है। तो आपको ये बात का ध्यान में रखना चाहिए कि आपकी क्या जिम्मेदारी है और आप उसे पूरा कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। अगर आप नहीं कर रहे तो समझ जाना चाहिए कि वो बिल्कुल भी गलत है, आपको अपनी जिम्मेदारियों का ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए आप कोई काम करते हैं, स्कूल जाते हैं, तो वहाँ पर आप टाइम पे नहीं पहुँच रहे, लेट हो रहे हैं, आप अपने नशे में हर दिन हर महीने साल कितना खर्चा करते, वो सारी चीज़ें अगर आपको पता होगी, आप वो चीज़ वो सारी चीज़ों को नोट करेंगे ना, तो आपको बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी इस चीज़ से छुटकारा पाने के लिए। इसके अलावा विचार करें कि कितने दिनों बाद आप अपने परिवार दोस्तों को देख पाते हैं। परिवार और दोस्तों से दूर रहना इसलिए क्योंकि आप नशे के प्रभाव में हैं, आपको अपने आसपास किसी को भी ज़रूरत का महसूस नहीं होना, मीन्स आपको नहीं ज़रूरत है किसी का भी। आप जब नशे में होते हैं आपको लगता है नहीं आप अकेले ही बहुत अच्छे हैं, आपको किसी का साथ का ज़रूरत नहीं, आप अपने फैमिली फ्रेंड्स किसी के पास भी नहीं जाना चाहते। तो वो सोचिए आप कितने दिन तक अपने फैमिली फ्रेंड्स से नहीं मिलते हैं, सिर्फ अपने के नशे की लत की वजह से। तो इस बारे में ज़रूर सोचिए ताकि आप अपने नशे की लत को छुटकारा, नशे की लत से छुटकारा पा सकें। इसके अलावा स्वीकार करें यदि आप दूसरों से झूठ बोल रहे हैं या चोरी कर रहे हैं। अक्सर लोग नशे की हालत में क्या होता है, चोरी करते हैं, उन्हें पैसे चाहिए होता है, नशे की लत लग जाती है तो उन्हें पैसे चाहिए होता है, तो हमेशा अक्सर देखा जाता है कि वो चोरी करते हैं पैसों के, अपने घर से ही चोरी करते हैं। और साथ ही साथ कई बार वो झूठ बोल करके भी अपने घर वालों से पैसा लेते हैं। तो आप ये सोचिए कि कितनी बार आपने झूठ बोला, कितनी बार आपने अपने घर में ही चोरी की है, अपने परिवार वालों से कितनी बार झूठ बोला, उन्हें कितनी बार आप धोखा दिए हैं। इन बातों का हमेशा अपने ध्यान में रखिए।
इसके अलावा याद करें कि आपने आखिरी बार अपनी पसंदीदा कार्य कब किया था। बहुत सारे लोगों की बहुत सारी हॉबीज़ होती है, तो आप जब लोग नशे में होते हैं तो वो अपनी हॉबीज़ पे ध्यान नहीं देते, उन्हें किसी से कोई मतलब नहीं होता, उन्हें सिर्फ नशे की ही ज़रूरत होती है, नशे की लत हो जाती है। तो, तो ऐसे में आप ये सोचिए कि आप अपने पसंदीदा कार्य, अपनी हॉबी को लास्ट कब फुलफिल किए थे, कब किए थे अपनी हॉबी को। जैसे मान लीजिए आपको डांसिंग का शौक़ है, सिंगिंग का शौक़ है, जो भी चीज़ का शौक़ है, आप वो कब लास्ट किए थे, ये सोचिए, ताकि आपको ये लगे कि नहीं, हमको इस चीज़ का शौक़ है, हमको करना पसंद है, तो हम ये अब करेंगे, जिससे हमको इस आदत से, इस लत से छुटकारा पाने में मदद मिलेगी। आपको इस बारे में ज़रूर सोचना चाहिए। drugs आपके जीवन पर किस तरह का प्रभाव डाल रहा है, आपको वो सोचना चाहिए। आपके ज़िंदगी में, आपके जीवन में क्या प्रभाव डालता है, कितना आपका जीवन में दुष्प्रभाव डाल रहा है drugs का सेवन करना, drugs का लत। तो अब ये सारी बातों को अच्छी तरह से सोचिए। आप कहीं रिसर्च मत कीजिए कि इसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, इसके क्या-क्या बॉडी पे क्या-क्या इफेक्ट पड़ता है। आप कहीं से भी कुछ रिसर्च मत कीजिए, आप सिर्फ खुद को देखिए, खुद एक टाइम आप शांति से बैठ करके खुद सोचिए कि आपके drugs लेने की लत से आपको कितनी तरह की प्रॉब्लम हो रही है, जिससे कि आप ये डिसाइड कर सकें कि हाँ, मेरे इस आदत से बहुत सारे लोगों को बहुत तरह की तकलीफ़ हो रही है, मुझे भी तकलीफ़ हो रही है, तो मैं इस आदत को सुधारूं। अगर आपके मन में ये चीज़ आ जाएगा तो आप बहुत जल्दी अपने इस आदत को, इस गंदी आदत को सुधार सकते हैं। क्योंकि क्या होता है कि जैसे इच्छा शक्ति अगर आप अपनी मजबूत कर लेंगे ना, तो आपको हर काम करना आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा, आपके लिए कोई भी काम मुश्किल नहीं रहेगा। इसके अलावा अकेले आप बिल्कुल भी ना रहें। अकेले रहेंगे तो आप बार-बार फिर आपको वो चीज़ चाहिए होगा, क्योंकि आपको ये चीज़ें अकेले लेने की ज़्यादा आदत होती है। तो आप ज़्यादा अगर अकेले रहेंगे तो आप फिर से वही सारी चीज़ों का आप सेवन करेंगे जो कि बिल्कुल भी सही नहीं। आपके घर में अगर बच्चे हैं, पेट डॉग्स है, या कोई भी आपके बराबर के आपके एज ग्रुप का है, तो आप उनके साथ टाइम स्पेंड कीजिए, खेलिए, ताकि आपके माइंड फ्रेश रहे, आप ये सब चीज़ों से दूर जाए और ताकि आपको सब चीज़ों से दूर जाने में मदद मिले, सब चीज़ों से छुटकारा मिले। इसके अलावा नशा छोड़ने के लिए आप सकारात्मक बदलाव को लिखें। आप ये सोचिए कि अगर आप नशा छोड़ देते हैं तो उसके बाद आपके जीवन में क्या-क्या अच्छा प्रभाव पड़ेगा, आपके जीवन में क्या-क्या चेंजेस होंगे, क्या-क्या पॉजिटिव चेंजेस होंगे। जैसे अभी आप नशा कर रहे हो तो आपके जीवन में बहुत सारे नेगेटिविटी है आपकी ज़िंदगी में, आपके फैमिली बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, आप भी परेशान रहते हैं ये सब चीज़ों के वजह से। तो आप सोचिए कि अगर आप एक बार नशा छोड़ देंगे तो आपकी लाइफ कितनी अच्छी हो जाएगी। आपको ना झूठ बोलना पड़ेगा, ना आपके बॉडी पे, आपके बॉडी पे कोई असर पड़ेगा, ना आपके कोई काम पे असर पड़ेगा, ना ही आपके फैमिली मेम्बर्स पे कोई असर पड़ेगा। तो आप ये बातों को सोचिए ताकि आपको मोटिवेशन मिल सके। इसके अलावा आप ये सोचिए कि आप अपने परिवार वालों के लिए, परिवार वाले आपके लिए कितने ज़्यादा मायने रखते हैं।
इस बात को हमेशा ध्यान रखा कीजिए कि आप अपने परिवार वालों के लिए कितने ज़्यादा मायने रखते हैं और आपके परिवार वाले आपके लिए कितने ज़्यादा। क्योंकि अगर आप ये चीज़ अपने माइंड में सेट कर लेंगे ना कि आप लोग दोनों एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो आप लोग कभी भी कोई भी गलत काम नहीं करेंगे। फिर उसके अलावा मात्रा कम करें कोई भी चीज़ का। अगर जैसे मान लीजिए आपको किसी भी तरह की कोई भी लत होती है तो सडनली उस चीज़ से छुटकारा नहीं पाया जा सकता। तो आप धीरे धीरे करके आप जितना लेते हैं, आप उसकी मात्रा धीरे धीरे कम करते जाइए ताकि आप सडनली छोड़ेंगे तो वो आपके लिए पॉसिबल नहीं होने वाला। आप कुछ दिन तक छोड़ देंगे, फिर वापस आपको वो आदत हो जाएगी। तो आप धीरे धीरे करते करते आप अपनी मात्रा कम कीजिए ताकि आपको जल्द से जल्द इससे छुटकारा मिल सके। इसके अलावा नशा करने की जानकारी लिखें। इसका मतलब है कि आप अपनी डायरी में लिखें कि आप नशा कब और कितना करते हैं। इसके साथ ही आप किसके साथ नशा करते हैं और उसके बाद इसे बार बार पढ़ें। अगर किसी खास मौके पे या किसी खास व्यक्ति के साथ आप ज़्यादा नशा करते हैं तो उसे नज़रअंदाज कर दीजिए। आप उस जगह जाना मतलब जाना ही छोड़ दीजिए। आप जिस व्यक्ति के साथ ज़्यादा नशा करते हैं उस व्यक्ति से मिलना छोड़ दीजिए। देखिएगा आप में बहुत ज़्यादा जल्दी चेंजेस आ जाएंगे। अब इसके अलावा बात करते हैं कि परिवार वालों को क्या करना चाहिए नशा के, नशे वाले व्यक्ति का नशा छुड़ाने के लिए। तो मरीज़ की नशा छुड़ाना चाहिए, उसके लिए आप क्या कीजिए, काउंसलिंग कीजिए और ज़रूरत पड़े तो दवा लेने के लिए उन्हें प्रोत्साहित कीजिए, मोटिवेट कीजिए। इसके अलावा किसी भी मरीज़ के साथ आप बदसलूकी ना करें, ना ही बदसलूकी करने की किसी को भी इजाज़त दें, उसके साथ अच्छा से शांति से पेश आएँ। इसके अलावा मरीज़ को नशा के लत से बाहर लाने के लिए परिवार वाले बहुत ही ज़्यादा अहम भूमिका निभाते हैं। Family members, friends, teacher, health care centre द्वारा प्रेरणा देकर बार बार नशा करने से रोककर मदद कर सकते हैं और साथ ही उनके गलत धारणाओं को भी दूर करें। इसके अलावा फैमिली को भी एडिक्शन के बारे में, एडिक्शन से संबंधित सारी जानकारी होनी चाहिए, जिससे उनका गुस्सा मरीज़ पर बिल्कुल भी ना निकले, क्योंकि वो भी अगर समझ जाएंगे कि इस एडिक्शन के कारण ये सब कुछ हो रहा है तो वो गुस्सा करने के बजाय उस व्यक्ति को एडिक्शन से बाहर निकालने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा पेशेंट को समझना और दोष न देना ज़्यादा ज़रूरी है। अब उसे हर समय दोष नहीं दीजिए कि वो गलत संगत में पड़ा है, वो ऐसा क्यों, कि आप दोष बिल्कुल भी मत दीजिए। उसे इस चीज़ से छुटकारा दिलाने के लिए प्रयत्न कीजिए, उसे मोटिवेट कीजिए हर चीज़ के लिए, ताकि वो इस चीज़ से बाहर निकल सके। इसके अलावा बात करते हैं कि क्या खाना चाहिए जिससे कि नशे का लत से आप इजीली छुटकारा पा सके। तो सबसे पहला है अंगूर खाएं। इसे खाने से धतूरा, गांजा, भांग या फिर शराब जैसी चीज़ों की लत से छुटकारा मिल सकता है। करीब 25 दिन तक लगातार खाने से लत छूट सकता है। इसके अलावा खजूर खाएं। DRUGS ki lat से छुटकारा पाने के लिए खजूर खाएं। पानी में कुछ खजूर घीस कर दिन में 2 या 3 बार खाएं, फ़ायदा होगा।
फिर करेले का जूस। शराब की लत से छुटकारा पाने के लिए रोज़ सुबह उठकर करेले का जूस पिए। करेले का जूस किडनी डैमेज को भी ठीक करता है। इसके अलावा है पानी का सेवन। पानी में कई प्रकार की चिकित्सा और डिटॉक्सिफाइंग गुण होते हैं, जो कि मादक पदार्थों को छोड़ने में मदद करता है। दिन में कम से कम तीन लीटर पानी पिए। इससे प्राकृतिक प्राकृतिक रूप से शरीर को डिटॉक्स कर नशा वापसी का सामना करने में मदद मिलेगी। इसके अलावा नींबू, नशाग्रस्त वाले व्यक्ति को सुबह तीन से चार नींबू का रस मिलाकर खाली पेट पीना चाहिए। इसके अलावा है कैमोमाइल चाय। इसमें रिलैक्स करवाने वाली एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं। यह व्यक्ति को नशा छोड़ने में मदद करती है। रोज़ाना चार से पाँच कप इसे पीने से नशा छोड़ने में मदद मिलती है। तो ये था कुछ कारण जिसके वजह से drugs लेने की आदत बच्चों में पड़ जाती है और साथ ही साथ इससे बचाव के भी कुछ उपाय मैंने बताया है जो कि नशा करने वाले व्यक्ति के लिए क्या करना चाहिए, उनके परिवार वालों को क्या करना चाहिए और साथ ही साथ उन्हें क्या खाना चाहिए अपने नशा को छुड़ाने के लिए। तो I hope आपको सारी जानकारी अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही साथ इसे फैमिली, फ्रेंड्स, रिलेटिव सभी के साथ शेयर करें, सिर्फ अपने तक इस वीडियो को मत रखिएगा, ताकि अगर उनके फैमिली में भी किसी को भी drugs लेने की गंदी आदत है, लत लगी हुई है, तो उन्हें भी वो सुधार सकें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहे इस चैनल के साथ। धन्यवाद।